नमस्कार मित्रों, National Achievement Survey 2021 में Field investigator और Observer के द्वारा आ, प्र, सैम्पलिंग प्रक्रिया को किस तरीके से किया जाता है, आज हम इस पर चर्चा करेंगे और साथ में जानेंगे कि control sheet को Field investigator किस तरीके से अपने असेसमेंट के दिन भर सकते हैं। तो आइए चर्चा करते हैं पहले control sheet के बारे में। इस तरीके की control sheet के बारे में हमने पिछले वीडियो में चर्चा की थी, किस तरीके से शीट होती है, और ये उस शीट का, control sheet का पिछला भाग है जहाँ पर हमको सैम्पलिंग मेथड के बारे में बताया गया है जिससे हम इस्तेमाल करेंगे। तो आज समझेंगे इसी को, सैम्पलिंग होता क्या है। सभी बच्चों का असेसमेंट नहीं होता, उनका सैंपल लिया जाता है। सैंपल मतलब उन बच्चों का ही चयन किया जाता है जिस क्लास के लिए हमको NAS का असेसमेंट करवाना होता है, तो उनमें से कुछ ही बच्चों का असेसमेंट होता है। तो यहाँ पर जो National Achievement 2021 में हम सिर्फ मैक्सिमम 30 बच्चों का एक क्लास के अंदर जो है सैंपल लेते हैं। तो अलग-अलग तरीके के सैंपल मेथड्स होते हैं। यहाँ पर जो NAS में सैंपल मेथड इस्तेमाल किया जाता है वो है सिस्टमेटिक सैंपल मेथड। इसमें बच्चों को रैंडमली तो लिया जाता है, मगर कि एक या तो हम उनको एक सीक्वेंस में लेते हैं, एक फिक्स सीक्वेंस में ही हम उनका चुनाव करते हैं। और दूसरा जो इसमें बच्चों को सैम्पलिंग करने का चुनाव करने का जो तरीका है वो है चिट मेथड, जिसमें हम एक चिट को ड्रॉ किया जाता है। तो आपको जब सैम्पलिंग लेते समय आपको कुछ विशेष चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। वो है आपके पास बच्चों के जिस स्कूल में आप जा रहे हैं वहाँ के बच्चे कितने हैं उनकी संख्या आपको पता हो। जैसे कि आप तीसरी क्लास के लिए NAS का असेसमेंट करने के लिए एज अ Field investigator या Observer जा रहे हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि थर्ड क्लास में, जिस क्लास में आप जा रहे हैं वहाँ पर कितने बच्चे हैं। तो जब आप सुबह वहाँ पहुँचेंगे सबसे पहले ये पता कीजिए अटेंडेंस रजिस्टर से कि वहाँ पर उस क्लास के अंदर कितने बच्चे पढ़ते हैं। तो अगर आपको पता चलता है कि 30 बच्चे पढ़ते हैं तो उन सब का आपको असेसमेंट करना है, तो वहाँ पर हमको सैम्पलिंग लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मगर अगर किसी कारणवश वहाँ पर 30 से ज़्यादा बच्चों का अगर हो तो क्या करेंगे, या 30 से कम हो तो 30 या 30 से कम के लिए आपको सैंपल लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ना चिट ड्रॉ करने की ज़रूरत पड़ती है। मगर अगर 30 से अधिक बच्चे हों, जहाँ पर 30 से अधिक बच्चे हों, वहाँ पे हमको चिट मेथड इस्तेमाल करने की ज़रूरत पड़ेगी। तो हम इसके बारे में चर्चा करेंगे आज। और सबसे पहले जब भी Field investigator और Observer स्कूल पहुंचते हैं और आप कक्षाओं का निरीक्षण कर लेते हैं कि वो सुविधाजनक है कि नहीं, वातानुकूल है कि नहीं, और वहाँ पर बैठने की ठीक व्यवस्था है कि नहीं। Field investigator और Observer के लिए भी टेबल और चेयर का प्रबंध है कि नहीं, क्योंकि आपको शीट्स रखने के लिए, लिखने के लिए वो चाहिए होगा। तो आप इसको आप वहाँ के जो प्रिंसिपल हैं या एचएम हैं उनसे बोल सकते हैं। उसके बाद सबसे पहले आपको काम करना पड़ेगा, आपके पास जो control sheet है उसको भरने के लिए उसमें ए टी और पी क्यू, इस पे हमने पिछले वीडियो में चर्चा की थी। ए टी और पी क्यू जो आपको दिए गए हैं उनको भरना है, तो वो एक ऑर्डर में आपको भरना होता है, मगर साथ ही आपको उसमें ज़रूरत पड़ेगी NAS I D. अब बच्चों की NAS I D जो है वो 1 2 3 इसी प्रकार से लिखी जाती है, क्योंकि आपको सिर्फ 30 ही कॉलम मिलेंगे जिसमें आपको ये भरना होता है। मगर बच्चों का चुनाव कौन सी, पहला बच्चा कौन सा होगा, आ, ये जो है चिट मेथड और हम सैम्पलिंग मेथड में समझते हैं। इसके लिए ज़रूरत पड़ेगी उस बच्चे का नाम और रोल नंबर भी आपको लिखना होगा। तो उसके नाम और रोल नंबर को आप छोड़ के बाकी सारी चीज़ों की एंट्री इसमें कर सकते हैं। अब बात करते हैं हमने जिस पे चर्चा की, आप अगर 30 या 30 से कम बच्चे हों तो वहाँ पर हमको किसी भी प्रकार की कोई सैम्पलिंग की ज़रूरत नहीं पड़ती। वो 30 बच्चे जो हैं वो उस कक्षा के, वो National Achievement Survey का जो असेसमेंट हो रहा है उन सब में वो एलिजिबल है बैठने के लिए। मगर किसी कारणवश अगर वहाँ पर एक से अधिक सेक्शन है, यानी कि एक थर्ड क्लास में थर्ड ए और थर्ड बी, ये इस तरीके के दो सेक्शन हैं, तो कैसे चुनाव किया जाए? तब हम क्या करते हैं, हम चिट बनाते हैं, तो हमको चिट की ज़रूरत पड़ेगी। हम चिट बनाकर हम लिखेंगे एक पे ए और दूसरे पे लिखेंगे बी, और आप Observer, टीचर या वहाँ उस स्कूल में पढ़ने वाले किसी भी विद्यार्थी को बुलाकर इसको चिट को ड्रॉ कर सकते हैं। मगर ख्याल रखें कि इसमें National Achievement Survey में जितना आपका एफआई और Observer का रोल है, आपके साथ हो सके तो सिर्फ आप बच्चों को इन्वॉल्व कीजिए। वहाँ स्कूल के प्रिंसिपल और वहाँ के टीचर्स का इन्वॉल्वमेंट बहुत कम होना चाहिए या ना के बराबर होना चाहिए। तो ये अच्छे से आप एग्ज़ाम को कंडक्ट करा पाएंगे। तो यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, ए या बी या सी, अगर को, कोई तीन सेक्शन है, चार सेक्शन है, तो हम उसको चिट सिस्टम से ही निकालेंगे। अगर दो सेक्शन है तो भी हम चिट का इस्तेमाल करके देखेंगे कि हमको थर्ड ए में असेसमेंट करना है कि थर्ड बी में। तो हमने चिट ड्रॉ की और हमारे चिट में लिखा आया थर्ड बी। अब हम क्या करेंगे, नेशनल अचीवमेंट का जो असेसमेंट है, जो हमने यहाँ देखा था बच्चों के नाम लिखने हैं, तो हम कौन सा रजिस्टर से लिखेंगे, थर्ड बी के रजिस्टर में से उन बच्चों का नाम लिखेंगे अगर वे बच्चे सिर्फ 30 ही हैं उस क्लास में। तो अगर 30 से कम है तो भी हम यही करेंगे। फिर हम चर्चा करते हैं, अगर जो तीसरा सिनारियो यहाँ पर दिया गया है और मल्टीपल सेक्शंस हों, अगर उसी स्कूल के अंदर मल्टीपल सेक्शंस हों और सिलेक्टेड बच्चे एग्जैक्टली 30 हों, तो भी हमको क्या करना है, वो कोई भी सिलेक्शन हम सेलेक्ट कर सकते हैं, वो भी हम चिट मेथड से ही इस्तेमाल करेंगे। मगर अगर वहाँ पर मल्टीपल सेक्शन के साथ बच्चे अगर 30 से कम है तो क्या करेंगे, क्योंकि मैक्सिमम तो असेसमेंट 30 बच्चों का लेना है और हो भी सकता है कि वहाँ पर बच्चे एब्सेंट भी हों, तो इसका, इस समस्या का हम समाधान कैसे करेंगे। इसीलिए आपके पास थर्ड क्लास के थर्ड ए, थर्ड बी दोनों के रजिस्टर होने चाहिए। अगर हम मान लेते हैं थर्ड ए के अंदर बच्चों के रजिस्टर हमने देखा, वहाँ पर प्रेजेंट जो थे सिर्फ 25 ही बच्चे थे। तो अब बाकी के पाँच बच्चों की अभी भी हमको ज़रूरत है असेसमेंट कराने के लिए। तो हमको फील्ड नो जो हमारे पास कंट्रोल शीट है ये मैक्सिमम 30 लोगों के लिए है, 30 बच्चों के लिए। ऐसे सिनारियो में हम दोनों क्लासेस से बच्चों को चुनाव कर सकते हैं, मगर पहला चुनाव किसका करेंगे हम? थर्ड बी का, क्योंकि वो चिट सिस्टम से निकले हैं। मगर पाँच बच्चों को हम रैंडमली भरेंगे किससे? ए सेक्शन से। तो ए सेक्शन में जब हम भरेंगे पाँच बच्चों का, उनका भी चुनाव हम कैसे करेंगे? रैंडमली करेंगे। और उसके लिए भी आपके पास एक से लेके तीस संख्या तक की चिट होनी चाहिए, तभी आप उनको रैंडमली चुन पाएँगे। किसी कारणवश आपने चुनाव करते समय पाँच में से कोई ऐसा नंबर चुन लिया जो बच्चा दूसरी थर्ड ए में भी एब्सेंट है, तो उनका भी हम चुनाव करने के लिए फिर से चिट से निकाल के करेंगे। तो कुल मिला के हमें पाँच बच्चे थर्ड ए से हम पूरे करेंगे और 25 बच्चे का चुनाव हम पहले ही कर चुके हैं थर्ड बी से। तो इस तरीके से हम इस असेसमेंट को कंडक्ट करा पाएँगे चिट एंड ड्रॉ मेथड से। अगली बार हम बात करें, सबसे आखिरी जो सिनेरियो है, वहाँ पर अगर हमारे पास किसी मल्टीपल सेक्शंस में बच्चे अगर ज़्यादा हैं तीस से, तो अगर हमारे पास तीस से ज़्यादा बच्चे हैं और मल्टीपल सेक्शंस हैं ए बी सी डी ई, है ना, या ऐसा भी हो सकता है कि ए में थर्टी बच्चे हों, बी में थर्टी फाइव हों, सी में थर्टी फाइव हों और डी में फिफ्टी हो और ई में फोर्टी हो, ऐसा भी हो सकता है। और ऐसे केस में हम फिर से इस्तेमाल करेंगे जो थंब रूल है हमारा, हमको सैंपल सबसे पहले चुनने के लिए चिट बनानी पड़ेगी। तो हम पहले तो चुनाव करेंगे A B C D E, इनमें चुनाव करेंगे। अगर तीस बच्चों वाली सेक्शन हमें मिलती है तो हम उसका चुनाव कर लेंगे, और अगर हमारे चिट सिस्टम में बी क्लास मिलती है तो बी वाली क्लास का हमने अभी पता, तो अगर उसमें तीस से कम है तो पच्चीस बच्चे अगर मान लेते हैं वहाँ से बी से लिए, तो बाकी के बच्चे हम फिर से चिट से किसी क्लास में से रैंडमली पाँच बच्चों का चुनाव कर सकते हैं। तो इस तरीके से हमारे तीस बच्चे पूरे हो जाएँगे। मगर अगर किसी डी क्लास में, अगर डी सेक्शन का हमने चुनाव किया, थर्ड डी अगर हमारी कोई से क्लास है, अगर हमने उसका चुनाव कर लिया, तो वहाँ पर अगर पचास से ज़्यादा बच्चे हैं या पचास बच्चे हैं, तो ऐसे केस में हम क्या करें? तो पचास के केस में हम क्या करेंगे, सैम्पलिंग इंटरवल निकालते हैं। तो अगर हमारे पास पचास बच्चे हैं उस क्लास में, हमने चिट निकाली, उसमें पचास बच्चे हैं उस क्लास में, तो हम क्या करेंगे, फिफ्टी को डिवाइड कर देंगे, है ना, थर्टी से, जो भी हमारा सैम्पलिंग इंटरवल आएगा तो वो उसको हमें राउंड ऑफ करना है। तो इस केस में हमारे पास आया one point six, one point six का हम राउंड ऑफ करेंगे तो वो हो जाएगा दो। तो इसका मतलब हमको ए, बच्चे छोड़ छोड़ के लेने हैं। तो यहाँ पर हम इस तरीके से, जिस तरीके से दर्शाए गए हैं, यहाँ से करेंगे। मगर पहला बच्चा अभी भी कौन सा होगा? पहला बच्चा वही होगा, हमको एक से लेके पचास तक की चिट बनानी है।
है ना। या आप रैंडमली भी कोई चिट बना सकते हैं, 50 तक आपको बनाने की ज़रूरत नहीं है। आप उनमें से कोई एक चिट चुनिए और वहाँ से शुरू कीजिए। तो यहाँ पर हमने जैसे चुना, मान लेते हैं हमने जो चिट चुनी वो थी 32। तो ये नैस आईडी का जो नैस आईडी थी, यहाँ पर पहला बच्चा जो होगा वो यही होगा, है ना। तो नाइस आईडी के सामने जो हमारा पहला बच्चा होगा वो ये रोल नंबर का ही होगा, है ना। तो 32 यहाँ पे ले लेते हैं और 34 लिया, फिर हमने 36 लिया, 38 लिया, 40 लिया, 42 लिया। तो इस तरीके से एक एक छोड़कर हमने अगर मान लेते हैं बच्चों की संख्या को भरा, तो हो सकता है कि हमारे पास, अ, 50 की संख्या के बाद बच्चे खत्म हो जाए। तो हम फिर से चुनाव करेंगे एक से, और अगर इसमें कोई बच्चा बीच में एब्सेंट है तो हम उस बच्चे को छोड़ के आगे की संख्या से फिर से एक एक करके, अ, उसको छोड़ के लेंगे, है ना। तो अगर ये एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो सैम्पलिंग इंटरवल क्या होता है, यहाँ पे जिसके हमने चर्चा की वो यहाँ से लिया गया है। सैम्पलिंग इंटरवल का मतलब होता है जिस भी क्लास में जितने बच्चे हैं, है ना, उस दिन प्रेजेंट नहीं, उसमें क्लास में जितने बच्चे, अ, एनरोल्ड हैं उन बच्चों की संख्या को विभाजित कर देंगे हम नैस में लेने वाली संख्या यानी कि 30 संख्या के साथ डिवाइड कर देंगे। तो जो भी हमें मिलेगा उसको हम बोलते हैं सैम्पलिंग इंटरवल। तो इतने बच्चों को, अ, जो बच-, अगला बच्चा आना चाहिए वो यही आना चाहिए, है ना। अगर हम बाल-, बात करेंगे सैम्पलिंग इंटरवल, अगर किसी क्लास में 30 ही बच्चे हैं तो क्या होगा, तो 30 डिवाइडेड बाय 30 यानी कि हमारा सैम्पलिंग इंटरवल हो गया 1, यानी कि हमको उस क्लास के सभी बच्चों को लेना है क्योंकि अगला बच्चा वही होगा। मगर अगर किसी क्लास में 50 बच्चे हैं तो हमारा सैम्पलिंग इंटरवल जैसे हमने कहा 1.6 होगा। तो 1.6 के कारण वहाँ पर सैम्पलिंग इंटरवल को राउंड ऑफ करते ही हमारे पास कितना आ जाएगा, 2 आ जाएगा। इसका मतलब हमको एक एक बच्चा छोड़ के दूसरे बच्चे को लेना है। तो इस तरीके से हम सैम्पलिंग इंटरवल को समझाया, ठीक है। तो अगर हम चर्चा करें आगे तो हमारे पास यहाँ पर एग्जाम्पल लिया था हमने, कौन सा बच्चा पहला शुरू होगा, तो यहाँ पे जो भी चिट सिस्टम से आपका पहला निकला है उस बच्चे का लिखते चले जाएंगे उसी ऑर्डर में, और जैसे ही बच्चे पूरे हो जाएंगे तो इसको हम ख़त्म कर देंगे। मगर कोशिश करें एक जैसे नाम वाले बच्चे भी होंगे तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है, उसके स्कूल में जो उसके अटेंडेंस रजिस्टर में रोल नंबर है उसको यहाँ पर अंकित करें। अगर कोई बच्चा सी डब्ल्यू एस एन है तो उस बच्चे के आगे ज़रूर लिखे रिमार्क में सी डब्ल्यू एस एन, है ना। और अंतिम में आपको नीचे हस्ताक्षर करने हैं, कब आपने शुरू किया, कब ख़त्म किया, और आपको कितनी कॉपीज़ मिली थी, और आपके Observer के आपके सिग्नेचर, और यहाँ पर आपको कंट्रोल शीट पर जो भी आपने भरा है उस स्कूल के प्रिंसिपल या स्कूल हेड के आपको हस्ताक्षर लेने होंगे। तो ये तीनों चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है एक Field investigator और Observer के लिए, ठीक। तो ये हमने इस प्रक्रिया को समझा। आशा करते हैं कि आपको ये सब समझ में आया होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि आपने जो भी कंट्रोल शीट को भरा उसको किस तरीके से भरा और ये फिर से अगर आपको डाउनलोड करना है तो कहाँ से करेंगे। तो नेक्स्ट वीडियो जो है हम बात चर्चा करेंगे आपके लेटर ऑफ अपॉइंटमेंट की। लेटर ऑफ अपॉइंटमेंट क्या होता है, उसमें कौन-कौन सी जानकारी दी गई होती है, कैसे इसे डाउनलोड करें और इसका प्रिंट आउट लेके आप आगे कैसे उस दिन नेक्स्ट असेसमेंट का सर्वे कर सकते हैं। तो नोटिफिकेशन पाने के लिए सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।